अध्याए पांच किसी बूढ़े को ना डांट पर उसे पिता जानकर समझा दे और चवानों को भाई जानकर, बूढ़ी स्त्रियों को माता जानकर और चवान स्त्रियों को पूरी पवित्रता से बहन जानकर समझा दे उन विद्वाओं का जो सचमुच विद्वा हैं आदर कर और यदि किसी विद्वा के लड़के बाले या नाती पोते हूं तो वे पहले अपने ही घराने के साथ भक्ती का बर्ताव करना और अपने माता पिता आदी को उनका हक देना सीखें क्योंकि ये परमेश्वर को भाता है जो सचमुच विद्वा है और उसका कोई नहीं वो परमेश्वर पराशा रखती है और रात दिन विनदी और प्रार्थना में लॉलीम रहती है पर जो भोग विलास में पड़ गई वो जीते जी मर गई है इन बातों की भी आग्या दिया कर ताकि वे निर्दोश रहे पर यदि कोई अपनों की और निज़ करके अपने खराने की चिंता ना करे तो वो विश्वास से मुकर गया है और अव विश्वासी से भी बुरा बन गया है उसी विद्वा का नाम लिखा जाए जो साथ वर्ष से कम की ना हो और एक ही पती की पत्नी रही हो और भले काम में सुनाम रही हो जिसने बच्चों का पालन पोशन किया हो पाहुनों की सेवा की हो पवित्र लोगों के पाउं धोय हो दुख्यों की सहायता की हो और हर एक भले काम में मन लगाया पर जवान विद्वाओं के नाम ना लिखना क्योंकि जब वे मसीही का विरोध करके सुखविलास में पढ़ जाती हैं तो ब्याह करना चाती हैं और दोशी टहरती हैं क्योंकि उन्होंने अपने पहले विश्वास को छोड़ दिया है और इसके साथ ही साथ वे घर घर फिर कर आलसी होना सीखती हैं और केवल आलसी नहीं पर बक बक करती रहती और औरों के काम में हाथ भी डालती हैं और अनुचित बाते बोलती हैं इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि जवान विद्वाएं ब्याह करें और बच्चे चनें और घरबार संभालें और किसी विरोधी को बदनाम करने का आवसर ना दें क्योंकि कई एक तो बहक कर शैतान के पीछे हो चुकी हैं यदि किसी विश्वासिनी के यहां विद्वाएं हो तो वहीं उनकी सहयता करें कि कलीसिया परभार ना हो ताकि वो उनकी सहयता कर सकें जो सच मुझ विद्वाएं हैं जो प्राचीन अच्छा प्रबंद करते हैं विशेश करके वो जो वचल समाने और सिखाने में परिश्रम करते हैं दो गुने आदर के योग्य समझे जाए क्योंकि पवित्र शास्त्र कहता है क्योंकि मजदूर अपनी मजदूरी का हगदार है कोई दोश किसी प्राचीन पर लगाया चाए तो बिना दो या तीन गवाहू के उसको ना सुन पाप करने वालों को सब के सामने समझा दे ताकि और लोग भी डरे परमेश्वर और मसीह यिशू और चुने हुए स्वर्गदूतों को उपस्थे जान कर मैं तुझे चिताओनी देता हूँ कि तू मन खोल कर इन बातों को माना कर और कोई काम पक्षपाच से ना कर किसी पर शीग्र हाथ ना रखना और दूसरों के पापों में भागी ना होना अपने आपको पवित्र बनाय रख पविश्य में केवल जल ही का पीने वाला ना रहे पर अपने पेट के और अपने बार बार बीमार होने के कारण थोड़ा थोड़ा दाखरस भी काम में लाया कर कितने मनुश्यों के पाप प्रगट हो जाते हैं और न्याय के लिए पहले से पहुच जाते हैं पर कितनों के पीछे से आते हैं वैसे ही कितने भले काम भी प्रकठ होते हैं और जो ऐसे नहीं होते वे भी छिप नहीं सकते